भारत की इन पंद्रह जगहों पर जरूर घूमने जाए। भारत एक अति प्राचीन देश है जिसका इतिहास हजारों हजारों साल पुराना है। भारत में कई धर्म के लोग रहते हैं। इसके अलावा इस देश के कई राज्यों की अपनी अलग अलग भाषा भी बोली जाती है, जो दुनिया के बाकी देशों से बिल्कुल अलग बनती है। भारत में कई पर्यटन स्थल मौजूद है जिसे देखते ही आप मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। तो चलिए ज्यादा बिलभ न करते हुए आगे बढ़ते हैं। हम आपको भारत के कुछ चुनिंदा प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों की जानकारी देने जा रहे हैं, जहां लोग सबसे ज्यादा घूमने के लिए जाते हैं, फिर चाहे वो विदेशी पर्यटन हो या भारतीय। भारत के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल। एक, भारत में घूमने की सबसे अच्छी जगह कुल्लू मनाली। दो, भारत का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मैसूर। तीन, भारत की सबसे खूबसूरत जगह शिमला। चार, भारत में घूमने लायक जगह दिल्ली। पाँच, भारत की बेहद खास पर्यटन स्थल कश्मीर। छह, भारत में देखने लायक जगह माउंट आबू। सात, भारत का सबसे खूबसूरत आकर्षण लद्दाख। आठ, भारत में घूमने वाली जगह जयपुर। नौ, भारत का प्रमुख हिल स्टेशन दार्जिलिंग। दस, भारत का प्रमुख दर्शनीय स्थल अयोध्या। ग्यारह, भारत का प्रमुख पर्यटन स्थल शिलोंग। बारह, भारत की सबसे प्रसिद्ध जगह आगरा। तेरह, भारत का प्रमुख धार्मिक स्थल ऋषिकेश। चौदह, भारत का प्रसिद्ध दर्शनीय स्थल वाराणसी। पंद्रह, भारत में घूमने की जगह गोवा। सोलह, भारत के सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थल अमृतसर। भारत के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल। आज इस हम आपको भारत के उन तमाम गिने चुने पर्यटन स्थलों के बारे में बताने जा रहे हैं जो काफी प्रसिद्ध हैं, जहां लोग सबसे अधिक जाते हैं। एक, भारत में घूमने की सबसे अच्छी जगह कुल्लू मनाली। मनाली हिमाचल प्रदेश राज्य का एक बेहद ही खूबसूरत हिल स्टेशन है जो अपने ऊंचे ऊंचे पर्वत और पेड़ों के लिए प्रसिद्ध है। इसके अलावा यहाँ की झीलें भी काफी प्रसिद्ध है, जहाँ घंटों बैठ के आप सुकून की अनुभूति ले सकते हैं। इस जगह में वो सारी खूबियां हैं जो एक पर्यटन स्थल में होनी चाहिए। इसे कुल्लू मनाली के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप मनाली जाना चाहते हैं तो मैं यही कहूंगा कि आप बसंत के मौसम में जाएं, क्योंकि इस समय मनाली की खूबसूरती और भी लाजवाब हो जाती है, जिससे देखने के बाद यकीनन आप मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। कुल्लू मनाली में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें वन विहार, मनु मंदिर, Manikaran, Solang valley, great Himalayan national park, Hidimba Devi मंदिर, रोहतांग पास। दो, भारत का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल मैसूर। मैसूर उत्तराखंड के प्रकृतिक के गोद में बसा हुआ एक छोटा सा शहर है। पहाड़ों से घिरा हुआ मैसूर भारत के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है, जिसे पर्वतों की रानी भी कहा जाता है। देहरादून से करीब 35 किलोमीटर की दूरी पर स्थित मैसूर भारत के कुछ गिने चुने स्थानों में है जहां लोग बार बार जाना चाहते हैं। मैसूर में गर्मियों में मौसम काफ़ी सुहावना रहता है और वहीं सर्दियों में यहाँ बर्फबारी होती है। भारत में गर्मियों की छुट्टियां बिताने लायक ये के आदर्श जगह है। अगर आप भारत में घूमने लायक सबसे अच्छी जगहों के तलाश में हैं तो कृपया मैसूर जैसे खूबसूरत जगह को अपनी सूची में अवश्य शामिल करें। मैसूर में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें Mysore lake gun hill Dhanolti Mysore adventure park Lal Tibba Kempty falls Jharipani falls Happy valley थे मॉल रोड तीन। भारत की सबसे खूबसूरत जगह शिमला, पहाड़ों में बसा हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला भी भारत के सबसे खूबसूरत और प्रमुख पर्यटन स्थलों में गिना जाता है। यहाँ घूमने के लिए काफ़ी बेहतरीन जगहें मौजूद है। इसके अलावा शिमला अपने खूबसूरत पहाड़ों और अद्भुत दृश्यों के लिए भी जाना जाता है तथा अपने टॉय ट्रेन के लिए भी शिमला पूरे भारतवर्ष में प्रसिद्ध है, जिसके कारण लोग यहाँ आने से खुद को रोक नहीं पते। अक्सर नवविवाहित जोड़े शिमला जैसे खूबसूरत हिल स्टेशन पर घूमना और अपना हनीमून मनाना पसंद करते हैं। शिमला में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें कुफरी कालका शिमला टॉय ट्रेन जाखू मंदिर green valley Himachal state museum Tara Devi मंदिर Chadwick falls Shimla Christ church चार भारत में घूमने लायक जगह दिल्ली। भारत की यात्रा अपने आप में एक अनोखा अनुभव है और इसकी राजधानी दिल्ली की अपनी एक अलग ही बात है। भारत के सबसे बड़े शहरों में से एक दिल्ली में कई किले, मंदिर और आकर्षक स्मारक बने हुए हैं जो दिल्ली के इतिहास को बखूबी बयां करते हैं। इस मंत्र मुग्ध कर देने वाली नई और पुरानी दिल्ली के मिश्रण में आपको भारत का इतिहास और संस्कृति देखने मिलेगी। मुंबई के बाद ये भारत का दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला शहर है तथा भारत के टॉप 10 पर्यटन स्थलों में से एक है। दिल्ली में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें हुमायूं का मकबरा, कुतुब मीनार, इंडिया गेट, अक्षरधाम मंदिर, लोटस टेम्पल, लाल किला। पाँच भारत की बेहद खास पर्यटन स्थल कश्मीर। हिमालय की गोद में बसा कश्मीर अपनी प्राकृतिक सौंदर्य के लिए पूरी दुनिया में एक खास मुकाम रखता है। आमतौर पे इसे धरती का स्वर्ग भी कहा जाता है। कश्मीर अपनी खूबसूरती के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है, जहां पर देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लाखों की संख्या में पर्यटक आते हैं। चारों ओर बिछी बर्फ की सफेद चादर, देवदार और ऊंचे पेड़ों से भरे घने जंगल सच में यहाँ आने वाले पर्यटकों को एक नई दुनिया का आभास कराते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एशिया की सबसे बड़ी साफ पानी की झील वुलर झील कश्मीर में ही है। कश्मीर में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें डल झील, गुलमर्ग, श्रीनगर, पटनी टॉप, सोनमर्ग। छह भारत में देखने लायक जगह माउंट आबू, अरावली की पहाड़ियों पर स्थित माउंट आबू राजस्थान राज्य के सिरोही जिले का एक बहुत ही खूबसूरत शहर है। ये शहर अपनी प्राचीन विरासत और पर्यटन स्थल के लिए पूरे भारतवर्ष में मशहूर है। माउंट आबू राजस्थान राज्य का एक मुख्य हिल स्टेशन जहां देश भर से पर्यटक यहां आना पसंद करते हैं। माउंट आबू में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें Achalgarh honeymoon point, Toad Rock, Mount Abu वन्यजीव अभ्यारण्य, गुरु शिखर, दिलवारा मंदिर, अर्बुदा देवी मंदिर। सात भारत का सबसे खूबसूरत आकर्षण लद्दाख। लद्दाख भारत का सबसे ऊंचाई पर बसा एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी राजधानी लेह है। ये जम्मू कश्मीर का सबसे ऊंचा इलाका है जो 3500 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। बाइकिंग के शौक रखने वाले शौकीनों के लिए लेह लद्दाख का ट्रिप उनके लिए एक बहुत बड़ी तमन्ना होती है। बर्फीली घाटियों से ढके विशाल पहाड़, चारों तरफ हरियाली, हजारों फीट ऊंचाई वाले पर्वत और दोनों तरफ से बहते खूबसूरत झरने कुदरत की खूबसूरत कारीगरी का एक नमूना मौजूद है। यहाँ की मैग्नेटिक हिल को काफी रहस्यमयी माना जाता है। लेह लद्दाख देश ही नहीं बल्कि विदेशों से आने वाले पर्यटकों का भी एक पसंदीदा जगह है। लद्दाख में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें magnetic hill, Spituk monastery, Nubra valley, Hemis national park, Leh palace, Zanskar valley, Shanti Stupa, Tso Moriri, Khardung La pass, Pangong Tso lake. आठ भारत में घूमने वाली जगह जयपुर। भारत के सबसे बड़े राज्य राजस्थान में स्थित जयपुर शहर को पिंक सिटी के नाम से भी जाना जाता है, जो भारत के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों की सूची में शामिल है। अपनी अद्भुत सुंदरता और यहाँ के ऐतिहासिक महलों, झीलों और किलों के कारण जयपुर पर्यटकों को खूब भाता है। इसलिए यहाँ देश विदेश से हजारों की तादाद में श्रद्धालु यहाँ की संस्कृति और परंपरा को देखने आते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पर्यटन जयपुर शहर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हवामहल जयपुर का सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। इसके अलावा भी यहाँ कई खूबसूरत पर्यटन स्थल मौजूद है जिसे आपको जरूर देखना चाहिए। जयपुर में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें जयगढ़ किला, आमेर का किला, सिटी पैलेस, जंतर मंतर, जल महल, नाहरगढ़ किला, गलताजी मंदिर। नौ भारत का प्रमुख हिल स्टेशन दार्जिलिंग, पश्चिम बंगाल में स्थित। दार्जिलिंग एक पहाड़ी क्षेत्र है जो अपनी खूबसूरती और चाय की खेती के लिए काफी प्रसिद्ध है। दार्जिलिंग आज के समय भारत में घूमने की सबसे प्रसिद्ध जगहों में से एक है। यहाँ होने वाली हरे भरे चाय की खेती पर्यटकों को अपनी तरफ खूब आकर्षित करती है। काफी ऊंचाई पर स्थित होने के कारण दार्जिलिंग का वातावरण बहुत शांत रहता है, जिससे यहाँ आने वाले पर्यटकों को एक मनोरम दृश्य की अनुभूति प्राप्त होती है।
दार्जिलिंग हिल स्टेशन हनीमून के लिए आने वाले लोगों के बीच भी काफी लोकप्रिय है। दार्जिलिंग में
घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें Tiger Hill, Batasia Loop, Nightingale Park, Chowrasta, Tenzing Rock, Darjeeling.
Ropeway Ghum monastery Darjeeling Himalayan railway peace pagoda Padmaja Naidu Himalayan zoological park दस। भारत का प्रमुख दर्शनीय स्थल अयोध्या। अयोध्या वो धरती जिस पर प्रभु श्री राम का जन्म हुआ। भगवान राम की जन्मस्थली और सरयू नदी के किनारे स्थित अयोध्या देश के सबसे और हिंदू धर्म के सात पवित्र शहरों, जिनमें अयोध्या, मथुरा, काशी, हरिद्वार, उज्जैन, कांचीपुरम और द्वारका शामिल है। अयोध्या को घाटों और मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। क्या आपको पता है अयोध्या में कुल पाँच हजार से भी अधिक छोटे बड़े मंदिर उपस्थित है। इसके अलावा यहाँ कई पवित्र घाट है जिनमें राम घाट, लक्ष्मण घाट, गुप्तार घाट और जानकी घाट प्रमुख है, जिसमें स्नान कर आप जाने अनजाने में किए गए पापों से छुटकारा पा लेते हैं। अपने जीवन एक बार तो हर किसी को अयोध्या के दर्शन करने ही चाहिए। अयोध्या में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें श्री राम जन्मभूमि मंदिर, हनुमान गढ़ी, दशरथ महल, कनक भवन, सीता की रसोई, त्रेता के ठाकुर राम की पौड़ी, गुप्तार घाट। ग्यारह। भारत का प्रमुख पर्यटन स्थल शिलोंग। शिलोंग भारत के उत्तर पूर्वी राज्य मेघालय की राजधानी है। पूर्व उत्तर में बसा शिलोंग हमेशा से पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करता रहा है। यह इतना खूबसूरत है कि इसे भारत का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। लगभग सोलह सौ पचानवे मीटर की ऊंचाई पर बसे इस शहर का मौसम हमेशा सुहावना बना रहता है। दोस्तों, पहले शिलोंग असम की राजधानी हुआ करता था, जो अपनी आनंददायक जलवायु और पूर्वी बंगाल से नजदीक होने के कारण शिलोंग उत्तर पूर्व का पसंदीदा हिल स्टेशन है। ठंड और बरसात के मौसम में शिलोंग घूमना सबसे अच्छा माना जाता है, यानी कि मार्च, अप्रैल और सितंबर, अक्टूबर में आप यहां घूमने जा सकते हैं। साथ ही आप अगर चाहे तो जनवरी, फरवरी में यहां घूम सकते हैं। शिलोंग में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें Lady Hydari Park, Nohkalikai Falls, Laitlum Canyons, Elephant Falls, Don Bosco संग्रहालय, वाड्स झील, शिलोंग पार्क, उमियम झील। बारह। भारत की सबसे प्रसिद्ध जगह आगरा, देश की राजधानी दिल्ली से 200 किलोमीटर दूर उत्तर प्रदेश का शहर आगरा ताजमहल के लिए जाना जाता है, जो दुनिया के सात अजूब में से एक है। ताजमहल अपनी असीम सुंदरता, कलाकृति तथा बनावट के लिए पूरी दुनिया में प्रसिद्ध है। ताजमहल के अलावा यहाँ स्थित फतेहपुर सीकरी और आगरा का किला भी यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल है। ताजमहल एक प्यार की निशानी है जिसे शाहजहां ने अपनी प्रिय बेगम मुमताज महल की याद में बनवाया था। यहाँ देश ही नहीं, विदेशों से भी हजारों लाखों की संख्या में पर्यटक ताजमहल सुंदरता को देखने आते हैं। आगरा में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें मरियम का मकबरा, महताब बाग, अकबर का मकबरा, आगरा का किला, फतेहपुर सीकरी। तेरह भारत का प्रमुख धार्मिक स्थल ऋषिकेश। ऋषिकेश भारत के सबसे प्रमुख तीर्थ स्थलों में से एक है जो हरिद्वार से 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। हिमालय पर्वत के निचले भागों में स्थित ऋषिकेश अपने चारों ओर हरे भरे पेड़ पौधे से घिरा हुआ अति सुंदर स्थल है। यहाँ पर पर्यटकों के लिए राम झूला, लक्ष्मण झूला, शिवपुरी, नीलकंठ महादेव मंदिर, वशिष्ठ गुफा तथा हरिद्वार जैसे कई पर्यटन स्थल मौजूद है। हर वर्ष यहाँ के आश्रमों में बड़ी संख्या में तीर्थ यात्री ध्यान लगाने और मन की शांति के लिए आते हैं। अगर आप एक धार्मिक व्यक्ति है जिन्हें पूजा पाठ में काफी मन लगता है, फिर तो आपको यहाँ अवश्य जाना चाहिए। चौदह भारत का प्रसिद्ध दर्शनीय स्थल वाराणसी, काशी और बनारस के नाम से मशहूर वाराणसी शहर गंगा जी के तट पर बसा हुआ दुनिया का सबसे पुराना शहर है। वाराणसी शहर हिंदुओं का एक प्रमुख तीर्थ स्थल है जहां देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी लाखों की तादाद में सैलानी घूमने और यहाँ की संस्कृति को देखने और समझने के लिए आते हैं। काशी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह नगरी भगवान शिव जी के त्रिशूल पर खड़ी है। वैसे तो काशी में कई मंदिर है, परंतु भगवान शिव को समर्पित काशी विश्वनाथ मंदिर देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। यहाँ कुल चौरासी घाट स्थित है, जिनमें मणिकर्णिका घाट, अस्सी घाट और दशाश्वमेध घाट सबसे प्रमुख और पवित्र घाट है। मंदिरों और घाटों के अलावा बनारस खाने पीने के शौकीन लोगों के लिए काफी पसंदीदा शहर है। अगर आप इस शहर में पहले कभी नहीं नहीं गए हैं तो अवश्य जाए। यहाँ जाकर आपको अत्यंत आनंद एवं शांति की अनुभूति होगी। वाराणसी में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें दुर्गा माता मंदिर, भारत माता मंदिर, काशी विश्वनाथ मंदिर, अस्सी घाट, मणिकर्णिका घाट, गंगा आरती, तुलसी मानस मंदिर। पंद्रह भारत में घूमने की जगह गोवा। दोस्तों, गोवा के नाम के बिना तो भारत के प्रमुख पर्यटन स्थलों की ये सूची मनो अधूरी सी लगती है। छुट्टी बिताने, मौज मस्ती और हनीमून के लिए ये जगह सबसे अच्छी और सुंदर जगहों में से एक है। इसके अलावा गोवा भारत का एक ऐसा पर्यटन स्थल है जहां पर लोग अपने दोस्त, पार्टनर और जीवन साथी के साथ जाकर पूरा आनंद ले सकते हैं। गोवा अपने कई खूबसूरत बीचों के कारण छुट्टियों का मजा लेने के लिए भारत का एक प्रसिद्ध पर्यटन स्थल बन चुका है, जहां लोग अपने दोस्तों और जीवन साथी के साथ मौज कर सकते हैं। यह नहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि गोवा का नाम दुनिया के टॉप 10 नाइट लाइफ शहरों की सूची में छह नंबर पर आता है। गोवा में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें गोवा बीचेज, शांता दुर्गा मंदिर, basilica of Bom Jesus, Deltin Royal Casino, Dona Paula Aguada Qila, Reis Magos किला। सोलह भारत के सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थल अमृतसर। अमृतसर पंजाब का सबसे महत्वपूर्ण और पवित्र शहर माना जाता है। ये शहर पवित्र इसलिए भी माना जाता है क्योंकि सिखों का सबसे बड़ा गुरुद्वारा स्वर्ण मंदिर अमृतसर में ही बना हुआ है, जो कि दुनिया भर से और भारत के करोड़ों लोगों द्वारा देखा जाता है। ताजमहल के बाद सबसे ज्यादा पर्यटक अमृतसर के स्वर्ण मंदिर को ही देखने के लिए आते हैं। अमृतसर में घूमने लायक प्रसिद्ध जगहें golden temple, Wagah border, Jallianwala Bagh, Guru का महल, पार्टीशन म्यूजियम, गोबिंदगढ़ किला, महाराणा रणजीत सिंह म्यूजियम।